हेलो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जून 2023 सेशन के लिए इग्नू का एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे फिलअप कर सकते हैं।
पूरा प्रोसेस देखिएगा प्रोसेस देखिएगा।
पूरा प्रोसेस अगर आप पूरा प्रोसेस नहीं देखते हैं तो कई बार ऐसा भी हो जाता है आपकी फ़ीस डिटेक्ट हो जाती है और आपका एग्जामिनेशन फॉर्म सबमिट नहीं होता है। तो ऐसा भी बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को कंप्लीट देखिए, पाँच दस मिनट की वीडियो होगी और उसके बाद आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। ये examination form June 2023 term and examination के लिए है। ओडीएल प्रोग्राम के जो स्टूडेंट हैं वो ही इसके लिए अप्लाई करेंगे। जो ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं वो इसके लिए अप्लाई नहीं करेंगे। जहां पर सब कुछ आपको देखने को मिलता है कि आपकी 200 रुपीज़ पर कोर्स की फ़ीस रहने वाली है, यानी कि एक सब्जेक्ट की आपकी 200 रुपीज़ फीस रहेगी। ये थ्योरी की फ़ीस होगी, यानी कि प्रैक्टिकल और असाइनमेंट ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ थ्योरी के लिए होता है। 5 अप्रैल 2023 इसकी लास्ट डेट है। हालांकि इसको बढ़ाया जा सकता है, लेकिन अभी तक यही है। इसको नीचे स्क्रॉल करना है, डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करना है, proceed to fill online examination form जहां पर क्लिक करना है। आपके सामने एक ऐसा पेज आएगा जहां पर आपने इनरोलमेंट नंबर डालना है, प्रोग्राम सेलेक्ट करें, एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करें। एग्जामिनेशन सेंटर का जो रीजनल सेंटर है उसको आपने सेलेक्ट करना है। जहाँ कि आपको जो अपना रीजनल सेंटर है उसको आप सेलेक्ट बिल्कुल ना करें। अगर उसी रीजनल सेंटर के अंडर आप एग्जाम देना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझा लूँ कि अगर आप गुजरात के रहने वाले हैं, जो गुजरात का रीजनल सेंटर होगा वो आप सेलेक्ट करेंगे एग्ज़ाम देने के लिए, अगर आप गुजरात में ही देना चाहते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका एग्ज़ाम चंडीगढ़ में हो तो फिर आपको चंडीगढ़ का रीजनल सेंटर जहाँ से सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए जहाँ से रीजनल सेंटर सेलेक्ट कर लेते हैं। जहाँ पर जो कैप्चर शो होता है उसको आपने वैसे का वैसे फिलअप कर देना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपकी सारी की सारी जहाँ पर डिटेल्स आती है, जहाँ पे आता है सिलेक्ट एग्जामिनेशन सेंटर, आपने जहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करना है जिस सेंटर के अंडर आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। जो आपने रीजनल सेंटर सेलेक्ट किया था उस रीजनल सेंटर के अंडर जितने भी एग्जामिनेशन सेंटर होंगे वो सारे के सारे आपको जहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसमें आपको जो नियरेस्ट एग्जामिनेशन सेंटर है उसको सिलेक्ट कर लेना है। जहाँ पर बताया जाता है कि आप कम्युनिकेशन जो एड्रेस है उसको चेंज करना चाहते हैं तो इसे आप नो कर दीजिए, कोई इशू नहीं है। जहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछी जाएगी तो आपने जहाँ पर अपनी सही से डेट ऑफ बर्थ डालनी है। जहाँ पर आपका जेंडर सेलेक्ट करना होगा, ईमेल आईडी सेलेक्ट करनी हो है जहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि जो आपके रजिस्टर ईमेल आईडी है, जहाँ रजिस्टर मोबाइल नंबर है वही सिलेक्ट करें। जहाँ पर आपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर फिल कर लेना है, जो भी आपका एक्टिव ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है। जहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे, जहाँ पर बताया जा रहा है कि आप पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट के अंडर हैं तो आप जहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं कि उसके कैंडिडेट हैं, अदरवाइज नो कर दीजिए। आधार कार्ड डालना जहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं आधार कार्ड का नंबर। इसके साथ जहाँ पर आपको देखने को मिलता है ऑप्शन नंबर, तो जहाँ पर आपने सब्जेक्ट कोड सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपने इनरोलमेंट नंबर डाला हुआ है उसमें जितने भी सारे सब्जेक्ट्स हैं वो जहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। जिसका आपने एग्ज़ाम देना है वो सब्जेक्ट कोड आपने जहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जहाँ पर नीचे पूछा जा रहा है कि आपने असाइनमेंट सबमिट कर ली है, तो जहाँ पर इसे आप चेस पे ही रहने दीजिएगा। जितने भी आपने जहाँ पर सिलेक्ट करने हैं सब्जेक्ट वो जहाँ पर आप सिलेक्ट कर लिए जितने भी आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। लेकिन ध्यान दें कि पहले इसको किया और उसके बाद ये नो नंबर ऐसे मत कर लेना, first second third fourth fifth ऐसे ही सीरियल बाय आपको कोर्स कोड सेलेक्ट करने होंगे और उसके बाद सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपके सामने पूरी डिटेल आ जाएगी कि आपने क्या क्या सेलेक्ट किया है, कितने कोर्स सेलेक्ट किए हुए हैं। इसको आपने ध्यान से पढ़ लेना है और उसके बाद आपने पेमेंट गेटवे सेलेक्ट कर लेना है। जहां पर आपको पहला ऑप्शन सेलेक्ट पेमेंट गेटवे देखने को मिलेगा, जहां पर आपने payment gateway one, payment gateway two, तो जहां पर आपने पेमेंट गेटवे सेकंड वाला सेलेक्ट करना है और उसके बाद पे नाउ पे क्लिक कर लेना है। अगर आप चाहें तो फर्स्ट वाला भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद आपकी टोटल पेमेंट बता दी जाएगी कि आपकी टोटल पेमेंट क्या है। आपने मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद ये आपका H D F C payment gateway open हो जाता है। ऐसा मत समझ लेना कि जिसके पास H D F C bank का बैंक अकाउंट है, क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, वो ही यहाँ से पेमेंट कर पाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप किसी भी डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू यहाँ से पे आउट कर सकते हैं। ये सिर्फ गेटवे है जहाँ पर आपने सेलेक्ट करना है H D F C credit card, H D F C bank debit card, जहाँ और किसी बैंक का डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, वो जहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। या नेट बैंकिंग के थ्रू पे करना चाहते हैं तो आप नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं H D F C bank का क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद जहाँ पे number, expiry date, C V V number और जहाँ पर अपना नाम डालेंगे जिस नाम से कार्ड है, और उसके बाद I am not robot और प्रोसीड करेंगे। चलिए मैं डाल लेता हूँ। प्रोसीड करने के बाद आपके सामने ऐसा प्रोसेसिंग आएगा। इस पेज को आपने ना तो रिफ़्रेश करना है और ना ही इसको बैक करना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे बैंक की तरफ से कोई ओटीपी मैसेज आएगा, उसको आपने देख लेना है और उसके बाद जहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद इसको आपने रिफ़्रेश भी नहीं करना है और बैक भी नहीं करना है। आप देख सकते हैं ये एक्नॉलेजमेंट स्लिप मेरे पास डाउनलोड होके आ चुकी है। इसको आप जहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करेंगे और इसको जहाँ जो भी प्रिंटर है उसको सेलेक्ट करेंगे, जहाँ सेव एज PDF करेंगे और PDF में सेव कर लेंगे। अभी हम चेक करेंगे एग्जामिनेशन फॉर्म जो हमने अभी भरा है, फिलअप किया है, जिस सक्सेसफुली सबमिट हुआ है या नहीं। इसको चेक करने के लिए आपको इनरोलमेंट नंबर कॉपी करना होगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिला है, उसको आपने क्लिक करना है। आप कुछ ऐसे वाले पेज में आएंगे जहां पर नीचे स्क्रॉल करना है और जहां पे मिल रहा है कि check status for if already register, जहां पर क्लिक करना है, लेकिन उससे पहले डिक्लेरेशन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जहां पर क्लिक करना है, जहां पर आपने इनरोलमेंट नंबर डालना है और जहां पर साफ साफ दिया हुआ है कि अगर आपकी फीस सबमिट हो चुकी है तो बहत्तर घंटे के अंदर अंदर आपका स्टेटस अपडेट हो जाएगा। जहां पर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं जहां पर कंट्रोल नंबर आपको देखने को मिलेगा और जहां पर जो सबमिशन डेट है वो भी आपको टाइम और डेट देखने को मिलेगा। जैसे आप जहां पे कंट्रोल नंबर पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने वही स्लिप आ जाएगी जो आपने पे किया था। इसको आप दोबारा से भी प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं जून 2023 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया और आपका हेल्पफुल रहा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल newscheme.org को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमेशा के लिए इग्नू के अपडेट मिलते रहें। धन्यवाद।